हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक फोर कैमरा ड्रोन की, जो कि एक क्वाड कैमरा ड्रोन है। देख सकते हैं drone air professional editing flying aircraft, और इसमें दो कैमरा सामने की साइड में है और दो कैमरा इसमें नीचे की साइड है। यहाँ पर लिखा गया है H D dual camera assembly. दोस्तों अभी आप इसकी बॉक्स को अच्छी तरीके से देख लीजिए, जैसे कि इसके चारों कैमरा आपको वाईफाई के थ्रू आपके मोबाइल पे शो हो जाते हैं, मतलब वाईफाई कनेक्टिविटी है, बिल्ट इन कैमरा है, automatic take off and landing है, Headless Mode है, सिक्स एक्सिस जायरोस्कोप है, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी है और थ्री सिक्सटी फ्लिप ये कर लेता है। बाकी दोस्तों इस ड्रोन में आपको दो कलर देखने के लिए मिल जाते हैं, ब्लू कलर और ऑरेंज कलर। इन दोनों में से आप कोई भी परचेज कर सकते हैं, सेम टू सेम है, कोई भी अंतर नहीं है। और देख सकते हैं इसके जो मॉडल है वो तीन मॉडल आते हैं। हमारे पास है एक्स सिक्सटी एट एफ जो कि इसका टॉप मॉडल है। तो चलिए अभी फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स के अंदर क्या-क्या मिल जाता है। तो देख सकते हैं ये सारी चीज़ें बॉक्स के बाहर निकाल ली हैं। अभी इस बॉक्स से भी मैं इन सारी चीज़ों को बाहर निकाल लेता हूँ। तो देख सकते हैं सारी चीज़ें टोटल बॉक्स के बाहर आ गई हैं। सबसे पहले इसकी मैनुअल देख सकते हैं। यहाँ पर ये कैमरा मैनुअल है, इसमें के why you F application है जो कि इंस्टॉल करके आपको दिखा रखी है और इसके सारे फंक्शन के बारे में बताया हुआ है। बाकी दोस्तों ये रिमोट और ड्रोन के लिए इंस्ट्रक्शन मैनुअल है। इसमें रिमोट की फुल फंक्शन के बारे में आपको अच्छी तरीके से बताया, बैटरी कैसे चार्ज करनी है ये बताया गया है और आपको कैसे ड्रोन को फ्लाई करना है ये बताया गया है। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको दो एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स देखने के लिए मिल जाती हैं जो कि इस ड्रोन के साथ ही आती हैं। जब ड्रोन की प्रोपेलर डैमेज हो जाएंगी तब आप इनका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ एक स्क्रू ड्राइवर है जिससे आप प्रोपेलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर चार आपको डार्ट मिलती हैं जो कि आपके प्रोपेलर के ऊपर लगती हैं और ये एक चार्जर मिलता है जो कि 3.7 वोल्ट 600 मिली एम्पियर का चार्जर है। इससे आप अपने ड्रोन की बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैं आपको इसका रिमोट दिखा देता हूँ। रिमोट आप देख सकते हैं इसमें दो जॉयस्टिक आपको देखने के लिए मिल जाती है। पहली वाली जो जॉयस्टिक है उससे आप ड्रोन को अप, डाउन, लेफ्ट रोटेट या राइट रोटेट कर सकते हैं। सेकंड वाली से forward, backward and left right कर सकते हैं। नीचे की साइड में यहाँ headless mode and six axis gyro के लिए बटन दिया गया है। बाकी दोस्तों इसके साइड वाला जो बटन है वो आपको वन की टेक ऑफ एंड लैंडिंग के लिए, इमरजेंसी स्टॉप के लिए और यहाँ पर आपको लॉक मोड के लिए बटन दिया गया है। बाकी ये जो है ऑन ऑफ का बटन है, यहाँ से आप इसे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। और ऊपर की साइड में आप देखेंगे तो ये कैमरा को अप एंड डाउन करने के लिए है, यानी आपके ड्रोन का कैमरा आपके रिमोट से ही कनेक्ट हो जाता है, कंट्रोल हो जाता है। यहाँ पर लाइटिंग बंद करने के लिए आपके ड्रोन की, ये 360 फ्लिप के लिए है। ऊपर की साइड में अगर शॉर्ट प्रेस करते हैं तो फोटो के लिए और लॉन्ग प्रेस करते हैं तो वीडियो के लिए। और इधर की साइड में स्पीड मोड के लिए बटन है। बाकी दोस्तों बीच में देखेंगे तो ये मोबाइल होल्डर है। आप अपना मोबाइल जो है इस मोबाइल होल्डर में लगा के अपनी जो ड्रोन की फुटेज है वो लाइव अपने मोबाइल में सामने ही देख सकते हैं। तो अभी मैं इसे बंद कर देता हूँ। सबसे पहले मैं इसमें बैटरी डाल लेता हूँ। इसके पीछे की साइड में यहाँ बैटरी डलती है, देख सकते हैं तीन बैटरी डलती हैं, नॉन चार्जेबल या चार्जेबल दोनों में से कोई भी डाल सकते हैं। एक बार डालने पर कम से कम पाँच छः महीने इजीली चल जाती है, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो देख सकते हैं बैटरी इसमें मैंने इंस्टॉल कर दी है। इसके ढक्कन को कर देते हैं क्लोज। और अब आप जैसे ही ऑन ऑफ के बटन को प्रेस करेंगे आपका जो रिमोट है उसमें एक, अ, इंडिकेटर लाइट जलनी स्टार्ट हो जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, तो रिमोट मैंने आपको अच्छी तरीके से दिखा दिया है। तो चलिए फिलहाल रिमोट को कर देते हैं ऑफ, रख देते हैं साइड में। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ ड्रोन। तो ड्रोन आप देख सकते हैं यार, सबसे बढ़िया जो है वो इसकी लुकिंग है। आप देख सकते हैं एकदम ही यूनिक टाइप का ये ड्रोन है।
इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा फिनिशिंग के साथ इसे बनाया हुआ है। इसकी प्रोपेलर का डिज़ाइन, मतलब जो कि कलरिंग डिज़ाइन किया गया है वो कितना अच्छा किया गया है, आप देख सकते हैं। आपको मज़ा आ जाएगा इसे अगर देखते हैं तो। चलिए अभी इसे अनफोल्ड कर लेते हैं। वैसे साइज़ में ये काफ़ी बड़ा ड्रोन है, जैसे कि आपको दिखाई भी दे रहा होगा। तो अनफोल्ड करने के बाद आपको ये दिखाई दे रहा होगा इसका साइज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता है और इसकी लुकिंग अभी आप देख सकते हैं। चारों तरफ से मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें काफ़ी सारे सेंसर्स भी यूज़ किए गए हैं जो कि इस ड्रोन को स्टेबल फ्लाई करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। बाकी दोस्तों इसकी प्रोपेलर देख सकते हैं काफ़ी बड़े साइज़ की है और काफ़ी स्मूथ घूमती है, यानी ये बहुत ज़्यादा शोर नहीं करता है, देख सकते हैं। बाकी अगर इसे सामने की साइड से देखेंगे तो इसमें दो कैमरा आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो अभी तक किसी भी ड्रोन में सामने की साइड में दो कैमरा देखने के लिए नहीं मिलते थे, लेकिन इसमें आपको दो कैमरा देखने के लिए मिल जाते हैं सामने की साइड में ही। और ये दोनों ही कैमरा आपको वाईफाई के थ्रू आपके मोबाइल पे शो हो जाते हैं। बाकी सामने इंडिकेटर लाइट भी है और इस कैमरा को आप मोबाइल से ही ऑपरेट भी कर सकते हैं, मतलब ऊपर या नीचे इसे कंट्रोल कर सकते हैं। इंडिकेटर लाइट देख सकते हैं चारों तरफ इसमें बहुत अच्छी तरीके से लगाई हुई है। और दोस्तों अगर इसके नीचे की साइड में अगर जाके देखेंगे तो आपको एक चीज़ और देखने के लिए मिल जाती है, यहाँ पर दो एक्स्ट्रा कैमरास और देखने के लिए मिल जाते हैं। देख सकते हैं एक कैमरा ये रहा, ये इसका सेंसर है, ये ऑन ऑफ का बटन है। यहाँ से आप इसे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। जैसे ही ऑन के बटन को प्रेस करेंगे आपका ड्रोन ऑन हो जाएगा। देख सकते हैं सारी इंडिकेटर लाइट वर्क करना स्टार्ट कर देती हैं। बाकी जो इसके सामने वाली लाइट है उसे आप रिमोट से जला सकते हैं या फिर ऑफ भी रख सकते हैं, वो आपके कंट्रोल में रहती है। ये अच्छी बात है क्योंकि उससे प्ले टाइम थोड़ा बढ़ जाता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर ये वाला भी इसका एक कैमरा है, तो इसमें आपको चार कैमरा मिल जाते हैं, यानी ये एक तरह से क्वाड कैमरा ड्रोन है और काफ़ी सारे सेंसर्स भी इसमें नीचे लगाए गए हैं। तो दोस्तों जो इसका प्राइस रेंज है लगभग साढ़े पाँच हज़ार के आसपास का ये ड्रोन है, तो उसके हिसाब से मुझे ये ड्रोन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा और काफ़ी ज़्यादा यूनिक सा ड्रोन है और काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं। बाकी दोस्तों मैंने अभी इसे फ्लाई नहीं किया है, इसे ग्राउंड में जाके फ्लाई करेंगे और इसकी कैमरा फुटेज भी देखेंगे कि किस तरह की इसकी कैमरा फुटेज है, कि वाकई में इसने सारे सेंसर इसमें लगाए गए हैं वो यूज़लेस हैं या फिर यूज़फुल हैं। तो ये सारी चीज़ें हम बाद में चेक करेंगे। बाकी दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर इसकी बैटरी लगी होती है, कुछ इस तरह से आप इस बैटरी को बाहर निकाल सकते हैं और यहाँ पर आपको इस बैटरी को चार्ज करने के लिए एक चार्जर मिलता है। तो सिंपली इसका चार्जर भी थोड़ा सा अलग है, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से इसे लगा देना है, ठीक है। उसके बाद इस चार्जर में रेड और ग्रीन कलर की दो लाइट जलती हैं जो कि आपको बता देती हैं कि आपकी जो बैटरी है वो फुल चार्ज हो गई है। अगर लाइट ग्रीन हो जाती है तो बैटरी फुल चार्ज हो जाती है, ठीक है। तो चलिए अभी चार्जर को नीचे रखते हैं और ड्रोन में हम बैटरी को वापस से लगा देते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको जो ड्रोन है वो बहुत अच्छी तरीके से दिखा दिया है और काफ़ी बढ़िया लगा मुझे ये ड्रोन। बाकी तो फ्लाई करने के बाद ही पता चलेगा और तभी देखेंगे कि ये किस तरह का ड्रोन है, वाकई में ये अच्छा ड्रोन है या फिर नहीं है। तो चलिए अब इसके कैमरा एप्लीकेशन को हम अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें इसका मैनुअल चाहिए होगा और अपना मोबाइल में क्यूआर स्कैनर चाहिए होगा। क्यूआर स्कैनर को ओपन करके इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे और यहाँ पर जो लिंक मिलेगा उस पर प्रेस कर देंगे। और जैसे ही आप प्रेस करेंगे यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, आईओएस ऐप स्टोर या एंड्रॉयड गूगल स्टोर। तो आपको अगर एंड्रॉयड है तो गूगल वाले पे ही क्लिक करना है, यहाँ से इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। मेरा पहले से इंस्टॉल है तो सीधा ओपन का ऑप्शन आ रहा है। देख सकते हैं कुछ इस तरह की इसकी एप्लीकेशन खुल जाती है, ठीक है। लेकिन उससे पहले हमें क्या करना होगा, अपने मोबाइल की वाईफाई सेटिंग में जाना होगा। मोबाइल की वाईफाई सेटिंग में जाने के बाद हमें फॉलो वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है। जैसे ये कनेक्ट हो जाएगा इसके बाद जो एप्लीकेशन हमने डाउनलोड की थी उसे ओपन कर लेंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसकी एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। स्टार्ट के बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर इसका कैमरा जो है बहुत अच्छी तरीके से शो होना स्टार्ट हो जाता है। अब रिमोट को भी ऑन कर लेते हैं और जो रिमोट है वो ऑटोमेटिक ही कनेक्ट हो जाता है ऑन करते ही ड्रोन से। आप देख सकते हैं हमारी तीनों चीज़ें तैयार हैं। यहाँ पर इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग, फोटो के लिए ऑप्शन है और यहाँ से कैमरा चेंज कर सकते हैं। बाकी आप मोबाइल से भी इसे फुल्ली ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से इसका कैमरा जो है मोबाइल पे शो हो रहा है और रिमोट से ही मैं इसके कैमरा को कंट्रोल भी कर पा रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों लेके चलते हैं इसे ग्राउंड में और करते हैं इसकी फ्लाइंग टेस्टिंग और इसकी कैमरा टेस्टिंग। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हम ग्राउंड में आ चुके हैं और हमने अपने ड्रोन को जो है टेक ऑफ कर लिया है। अभी दोस्तों आप इसकी स्टेबिलिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा स्टेबल है। बहुत ही ज़्यादा स्टेबिलिटी के साथ ये फ्लाई कर रहा है और यहाँ पर थोड़ी-थोड़ी हवा भी चल रही है, लेकिन उसके बाद भी काफ़ी अच्छी तरीके से फ्लाई कर रहा है। लेकिन अगर आपके ग्राउंड में ज़्यादा तेज़ हवा चलती है तो उसके लिए भी इसमें तीन स्पीड मोड दिए गए हैं। आप स्पीड मोड बढ़ा के भी हवा में भी इसे फ्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों स्पीड मोड बढ़ाने से ड्रोन थोड़ा अनस्टेबल हो जाता है और कैमरा फुटेज बहुत ख़राब आती है। तो अभी देख सकते हैं फर्स्ट स्पीड मोड में ही इसे मैं फ्लाई कर रहा हूँ, इसलिए बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी के साथ फ्लाई कर रहा है। बाकी इसमें सिक्स एक्सिस जायरो और Headless Mode भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं इसे लॉक करना एक जगह पे तो इसमें वो ऑप्शन भी आपको मिल जाता है, यानी ये एक जगह पर लॉक हो जाता है। मतलब ना ही ये ऊपर जाएगा, ना नीचे जाएगा, ना साइड में जाएगा, कहीं भी नहीं जाएगा, एक जगह पर ही फ्लाई करता रहता है। तो यार फ्लाई से रिलेटेड तो इस ड्रोन में कोई भी दिक्कत नहीं है, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई ड्रोन को फ्लाई करने में। बाकी बात करते हैं इसकी Remote Control रेंज की, तो आपको इसकी रेंज जो है लगभग 100 मीटर की मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा होती है और काफ़ी बड़े एरिया में आप इसे इजीली फ्लाई कर सकते हैं। तो Remote Control रेंज की भी इसमें आपको कोई दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलती है। तो चलिए बात करते हैं इसकी कैमरा कंट्रोल की। तो अभी आप देख सकते हैं इसका जो कैमरा है वो ऊपर या नीचे में एडजस्ट हो रहा है। ये मैं अपने रिमोट से कर पा रहा हूँ क्योंकि आप इसे रिमोट से ही ऑपरेट कर सकते हैं। ये बहुत बढ़िया फंक्शन है, आप रिमोट से इसे ऊपर या नीचे कर सकते हैं। जो आपको फुटेज लेनी है उसके हिसाब से आप इसे ऊपर या नीचे कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इस ड्रोन में आपको वन की टेक ऑफ एंड लैंडिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है, जिसकी वजह से आप इसे फ्लाई कर सकते हैं। एक बटन दबा के ही ये एक हाइट पे जाके रुक जाता है। चलिए मैं इसकी स्टेबिलिटी आपको टेस्ट करा के दिखा देता हूँ। तो उसके लिए मैं इस ड्रोन को फ्लाई करता हूँ और अपने रिमोट को इसके पास लेके आता हूँ। तो अभी देख सकते हैं मैं अपना रिमोट बिल्कुल फ्री छोड़ दिया है। मैंने ना ही कोई जॉयस्टिक पकड़ी हुई है, ना ही रिमोट का कोई बटन दबाया हुआ है। बिल्कुल सिंगल हैंड से मैंने रिमोट को पकड़ा हुआ है और ये जो ड्रोन है ये ऑटोमेटिक अपनी एक जगह पर ही फ्लाई कर रहा है।
तो ये चीज़ इसकी मुझे बहुत बढ़िया लगी। दोस्तों बात करें इसकी बैटरी की, तो इसकी बैटरी 3.7 वोल्ट है, जो कि एम एच शो नहीं किए गए हैं, ब्लैक बैटरी है तो पता नहीं चलता कितने एम एच की है। हाँ, लगभग आधा घंटे से 35 मिनट चार्ज होने में लेती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम है। और लगभग आपको प्ले टाइम जो मिलता है वो केवल 12 मिनट का ही मिलता है, और जो कि इतना अच्छा नहीं है, लेकिन एवरेज है जो कि नॉर्मल ड्रोन्स में आता है। तो प्ले टाइम इसका एवरेज है, मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है क्योंकि चार्ज होने में 35 मिनट तक लग जाते हैं और उसके बाद केवल 12 मिनट का ही प्ले टाइम मिलता है। तो बैटरी मुझे कुछ खास पसंद नहीं आई है, केवल एवरेज ही मैं इस बैटरी को कह सकता हूँ। बाकी दोस्तों बात करें इसकी चार कैमरास की, तो मैं आपको बता देता हूँ इसमें कोई भी चार कैमरा नहीं है। केवल चार कैमरा की तरह ही इसमें कैमरा लगाए गए हैं, लेकिन वो कैमराज नहीं हैं। केवल दो ही कैमरा इसके वर्क करते हैं, वो बाकी सेंसर्स हैं। इसमें सेंसर्स काफ़ी ज़्यादा लगाए गए हैं, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी के साथ फ्लाई कर पाता है। दोस्तों बात करते हैं इसकी ओवरऑल की, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है वो बहुत बढ़िया है, यानी मज़ा आएगा आपको देखकर, एक प्रीमियम सा ड्रोन आपको लगेगा देखने में। और बाकी इसकी बात करें फ्लाइंग की, तो फ्लाइंग भी इसके काफ़ी सही है, मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी फ्लाइंग, स्टेबिलिटी के साथ ये फ्लाई कर लेता है। बात करें दोस्तों इसकी रेंज की, तो रेंज भी इसकी काफ़ी बढ़िया है, आप काफ़ी ऊंचाई पे इसे इजीली फ्लाई कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बता दिया है। 100 मीटर की लगभग रेंज मिल जाती है, तो काफ़ी बढ़िया है। बाकी दोस्तों बात करें इसकी बैटरी की, तो मैंने आपको बैटरी बता दी है, इसकी बैटरी एवरेज है, बहुत अच्छी नहीं है। 12 मिनट का आपको लगभग प्ले टाइम मिल जाता है, जो कि एक एवरेज प्ले टाइम है, बहुत अच्छा प्ले टाइम नहीं है। तो इसकी सारी चीज़ें अच्छी हैं बैटरी को छोड़कर। बाकी दोस्तों इसकी कैमरा टेस्टिंग मैं आगे करूंगा। अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। डैडी ड्रोन्स डॉट कॉम साइट से ये मैंने बाय किया था। अगर आप बाय करना चाहते हैं तो आप इसे बाय कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले पूरी वीडियो को देख लीजिए और अपने डिसीजन से इसे बाय कीजिएगा। मैं आपको बाय करने के लिए कोई फोर्स नहीं करता हूँ कि इसे बाय कीजिए, आपकी मर्जी है। आप इसे पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसे बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसकी कैमरा टेस्टिंग मैं आपको आगे दिखाऊंगा, पूरी वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ही इसे बाय करने की सोचना।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.